अब हम आपको swapnil kusale के पिताजी की बाइट सुनाते हैं, बयान सुनवाते हैं।
आज हमें गर्व है कि स्वप्निल का एक स्वप्न था कि मुझे ओलंपिक में पदक जीतना है, अपने परिवार के लिए, गांव के लिए, सारे देशवासियों के लिए उसने पदक जीता है। हमें सभी लोगों को इसका गर्व है, अभिमान भी होता है।
तो गर्व होता है, उत्साह होता है। विजय सर, एक और बात है कि इस तरह से पहले एक मेडल आना, फिर दूसरा मेडल आना, फिर तीसरा मेडल आना, इससे क्या होता है कि बाकी खिलाड़ी जो आगे के खेलों में आने वाले हैं उनका और हौसला बढ़ता है। इससे आगे की परफॉर्मेंस और अच्छी होती जाती है जो और भी मैचेस बचे हुए होते हैं दूसरे खेलों में।
दिख रहा है। जैसे इतिहास रचा पहले मनु ने, एक ही ओलंपिक्स में 2 मेडल ला के काम किया। आज फिर स्वप्निल ने इतिहास रच दिया कि इस इवेंट में आज तक कभी भारत को पदक नहीं मिला। पर आप देखिए मनिका बत्रा जैसे हैं और श्रीजा अकोला, उन्होंने आखिरी के 16 में जगह बनाई। भारतीय हॉकी अभी कम से कम कोशिश ये कर रही है कि हारे ना मैच, उनका जो है मनोबल ऊपर है। पर ये पूरे कंटिजेंट पे इसका असर पड़ता है। उनको अब एक नज़र आ रहा है कि भारतीय स्पोर्ट्स के लिए ये ओलंपिक्स एक बहुत, जिसे कहते हैं ना, गेम चेंजर, वो होने वाला है।
ये सर, विजय सर आपको रोकना चाहूंगा, ये तस्वीरें जो आ रही हैं शूटिंग में जो जीता था मेडल, उसके बाद इनका ये जोरदार स्वागत किया जा रहा है। जो मनु भाकर के साथ ये थे, उनकी आ गई है तस्वीर, उनके स्वागत करने के लिए लोग तैयार हैं। विजय सर, ये तस्वीरें,
जी हाँ, यही तो खेल के लिए यही तो कोशिश होती खिलाड़ी की कि मैं ऊपर जाऊं, और ऑब्वियसली जब लौटे हैं तो उनको इस ढंग से रिसेप्शन मिला है, बहुत डिजर्विंग है।
तो ये हम तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं शूटिंग में। जो अभी मैं आपको बता दूं कि ये जो दूसरा ब्रॉन्ज मेडल मिला था, दूसरा जो ब्रॉन्ज मेडल मिला था उसमें सरबजोत ने जीता था और उसके बाद वो जब भारत लौटे हैं उनकी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। जीएस विवेक भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। ये उत्साह है मेडल जीतने का और आगे भी इससे हौसला काफी बढ़ रहा है बाकी खिलाड़ियों का जो बाकी मैचेस बचे हुए हैं।
और आप देख सकते हैं ये तस्वीरें जो आपके सामने है, सरबजोत सिंह जिन्होंने मनु भाकर के साथ 10 मीटर मिक्स इवेंट में यहाँ पर ब्रॉन्ज मेडल जीता था, उनकी कितनी जोरदार यहाँ पर स्वागत हो रहा है। अंबाला के हैं यहाँ पर सरबजोत सिंह और यहाँ पर दिल्ली के एयरपोर्ट पे आने के बाद उनके भारत वापस लौटने के बाद पेरिस से ये एक जोरदार यहाँ पर है। और उसी तरह अगर हम बात करें swapnil kusale की, जिन्होंने भारत को तीसरा ब्रॉन्ज मेडल जिताया है, वो टीटीई का काम करते हैं रेलवेज में, एक नासिक से एक छोटे से गांव से हैं और वहां से यहाँ आए हैं। और आपको बता दें, जैसे यहाँ पर विजय भाई पहले भी कह रहे थे कि बहुत लोगों को इनके बारे में नहीं पता है, Asian games, Hangzhou Asian games के गोल्ड मेडलिस्ट हैं swapnil kusale. टीम इवेंट में उनको गोल्ड मेडल मिला था ऐश्वर्या के साथ, लेकिन वो दोनों जो खिलाड़ी हैं वो फाइनल के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाए। स्वप्निल ने फाइनल के लिए क्वालिफाई किया, 7वें पोजीशन पर उन्होंने जो है क्वालिफाई किया। और उसके बाद जब यहाँ पर फाइनल्स की बारी आई तो उन्होंने यहां पर भारत के लिए ब्रॉन्ज मेडल जीत लिया। तो एशियन गेम्स का गोल्ड मेडल उनके हाथ में है और अब olympic का ब्रॉन्ज मेडल भी उनके हाथ में है। ये तीन मेडल जो यहां पर भारत को मिले हैं paris olympics में, पहला Manu Bhaker 10 metre air pistol में और उसके बाद सरबजोत सिंह के साथ मनु भाकर ने इतिहास रचा। 10 metre air pistol mixed event में उन्होंने मेडल जीता, एक और ब्रॉन्ज मेडल मिला और आज ये तीसरा मेडल मिला है swapnil kusale को, जो कि three position 50 meter rifle पे है। ये आपको बता दें कि शूटिंग का मैराथन इवेंट कहा जाता है क्योंकि तीन अलग अलग पोजीशन से आपको जो है टारगेट पर निशाना साधना होता है। पहले नील डाउन करके घुटनों के बल, उसके बाद लेट के और उसके बाद आखिरी पोजीशन जो होता है वो होता है स्टैंडिंग पोजीशन। तो तीन अलग अलग पोजीशन पे आपको निशाना साधना पड़ता है। पहला इवेंट थोड़ा सा कमजोर था जब वो नील डाउन थे, स्वप्निल काफी नीचे थे छठे सातवें पोजीशन पे, और उसके बाद जो उनका सबसे स्ट्रॉन्ग इवेंट है यानी कि प्रोन पोजीशन जो है वहां पर उन्होंने काफी अच्छा कमबैक किया और फिर स्टैंडिंग पोजीशन में अपने आप को अच्छी तरीके से कंसोलिडेट किया और जो इवेंट में सबसे आगे चल रहे थे वो उन्होंने थोड़ा सा फॉल्टर किया, लेकिन यहां पर swapnil kusale ने कोई गलती नहीं करी और उसके बाद ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया। तो ये तस्वीरें आपके सामने, ये तीन मेडल जो paris olympics में भारत के पास आए हैं और बीच में अगर आप देखें तो सरबजोत सिंह का जोरदार यहां पर स्वागत हो रहा है, ढोल नगाड़े बज रहे हैं और बहुत सारे लोग यहां पर खुश हैं कि जो है भारत के लिए शूटिंग में ये मेडल मिला है। ये आपके पूरे स्क्रीन पर ये तस्वीरें हैं, आप देख सकते हैं कि बहुत जोरदार स्वागत हो रहा है यहाँ पर दिल्ली के एयरपोर्ट पे। अंबाला से हैं यहाँ पर सरबजोत और एक और अच्छा ड्राइव यहाँ पर उनको करना पड़ेगा अपने घर तक पहुंचने के लिए, लेकिन वो ड्राइव जो है इतनी जल्दी नहीं होगा, इतना आसान नहीं होगा क्योंकि पूरे रास्ते में यहाँ पर सरबजोत का जोरदार स्वागत होगा और होना भी चाहिए क्योंकि शूटिंग में अब लगातार तीसरा मेडल यहाँ भारत को मिला है। आपको बता दें कि दो ओलंपिक से लगातार शूटर्स जो हैं डिसअपॉइंट कर रहे हैं, लेकिन इस ओलंपिक्स में शूटर्स ने ये रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाई है कि वो भारत का मेडल काउंट ऊपर करेंगे क्योंकि भारत टोक्यो ओलंपिक्स के साथ मेडल के बाद इस बार उम्मीद कर रहा है कि डबल डिजिट तक पहुंचेगा और उस पर बहुत ज़्यादा दारोमदार जो है वो शूटर्स के ऊपर था और शूटर्स ने अभी तक जो है वो अपने इस सिचुएशन पे खरे उतरे हैं। मनु भाकर ने दो मेडल जीते हैं, उनका अभी एक इवेंट और बाकी है, स्वप्निल का एक इवेंट है, अभी उन्होंने जो है मेडल जीत लिया है 3 पोजीशंस इंडिविजुअल में। और इसके आगे जो आप देखना है कि भारत अभी फिलहाल बेल्जियम के साथ ओलंपिक्स में खेल रहा है। शाम को 5:30 बजे पहली बार इतिहास में ऐसा होगा कि दो भारतीय एक दूसरे के खिलाफ खेलेंगे बैडमिंटन में।
सर जी जी,
तो बहुत सारा इतिहास रचा जा रहा है इस paris olympics में। विवेक,
और ये इतिहास जैसे रचा गया है विजय सर, आप भी देख रहे हैं लगातार एक के बाद एक और मेडल। मनु भाकर का कल 25 मीटर में एक और है इवेंट, तो इससे हम उम्मीद कर सकते हैं कि एक और मेडल हमारे पास आने की संभावना है।
उम्मीद क्या आप मान के चलिए, क्योंकि मनु ने जो अभी तक अचीवमेंट किया है, उनका मनोबल बहुत ऊपर है और हमने देख लिया कि कितनी मेंटली स्ट्रांग खिलाड़ी हैं वो, जितना उनको प्रेशर में बनाया गया था जाने से पहले। मैं यहाँ पे एक चीज़ कहना चाहूँगा कि ओलंपिक से पहले मैंने रणधीर सिंह से बात की थी, जो पुराने शूटर हैं, उन्होंने उनको बहुत उम्मीद थी।
जी विजय सर, अभी अभी जो ये swapnil kusale हैं, इन्होंने जो जीता है, अब हम आपको सीधे ग्राउंड जीरो पर लिया चलते हैं, उनके घर से हमारे संवाददाता लाइव हैं।
हाँ।
आवाज जा रही है आपको विजय? आपको मेरी आवाज आ रही है?
हाँ, आवाज आ रही है।
हाँ, घर पे कैसा माहौल है जरा वो दिखाइए।
जी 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 जी, बिल्कुल बिल्कुल। swapnil ने जब मेडल यहाँ पे लाया है भारत के लिए, इंडिया के लिए मेडल लाया, तो उनके घर पे जश्न शुरू हो गया है। उनके पिताजी अपने साथ है। क्या कहेंगे, swapnil ने मेडल लाया है इंडिया के लिए,
swapnil ने आज तक पिछले 12-13 साल से जो सराव किया है नेमबाजी का, उसका यह सारा फल है। उसके कोच दीपाली देशपांडे मैडम ने पिछले 10 साल से उसको कोचिंग की। यह सिर्फ कोच नहीं थी, उन्होंने अपने ममता की यह साधारण 12-13 साल से यह अपने नेमबाजी का सराव कर रहा है।
कितने साल से खेल रहा था swapnil?
उसका टारगेट था कि मुझे ओलंपिक्स में शामिल होना है और मुझे यह olympic का पदक जीतना है, यह उसका स्वप्न था।
सुबह से क्या लग रहा था, क्या हो जाएगा, मतलब दिल धड़कने लगा था?
नहीं, कल मेरा दिल धड़कने लगा था। कल मुझे तो एक भीति थी कि olympic अंतिम मैच में swapnil आएगा या नहीं आएगा, लेकिन आज मेरे मन में ऐसी भीति नहीं थी, मुझे डर नहीं था। आज तो मैंने अपने गांव के मंदिर में जाकर मैंने गांव के मंदिर में अभिषेक किया, गांव की सफाई की गई, मंदिर के आसपास की मेरे गांव की सफाई करने के लिए मैंने सारा वातावरण तैयार किया और हम सभी लोग गांव वाले सभी हमें मैच देखने के लिए वहां तैयार है।
अभी कैसा swapnil का स्वागत कैसा करेंगे?
और जब swapnil हमारे इस जिले में आएगा तब हम जरूर उसका यह हत्ती के ऊपर बैठकर उसका स्वागत करेंगे, यहाँ आए लाएंगे गांव में, क्योंकि जिस swapnil ने अपना यह नाम और देश का नाम रोशन किया है, इसका आदर्श सभी देश के सभी युवक लोग लेंगे।
क्या कहेंगे, कोल्हापुर जिले में अब तक 2 मेडल लाए हैं olympic में, एक खाशाबा जाधव और दूसरा swapnil. बहुत सालों के बाद ये मेडल लाया है कोल्हापुर जिले ने, और कोल्हापुर ऐसा जिला है जिन्होंने 2 olympic लाए होंगे।
हाँ ठीक है, हो बराबर है। आज तक दीपाली देशपांडे मैडम ने जो हमें कुछ बताया, कल भी बताया था कि स्वप्निल जरूर पदक जीतेगा, क्योंकि मैडम को मालूम था कि स्वप्निल का कल का काम कैसा था, आज जरूर अच्छा खेलेगा और उसने जरूर पदक जीता है।
जी।
तो आपने देखा यहाँ पे पूरे जश्न के साथ यहाँ पे।
ठीक है विजय, ये जश्न का माहौल है, हम दिखाते रहेंगे। हम सभी को बधाई, क्योंकि ये भारत का गर्व से ऊंचा हुआ है तमगा।